Hello friends, welcome to important study point. Friends, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो हम आपके लिए लेकर आए हैं सामान्य ज्ञान का भंडार, जो कि आपको पूरी तरह से डिटेल में समझाया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ देर मत करिएगा, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो शेयर और लाइक भी कीजिए। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सिखाया जाएगा कि सामान्य ज्ञान से रिलेटेड किस तरह के टॉपिक हैं जो कि एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं और एग्ज़ाम में आने की पूरी उम्मीद होती है। तो फ्रेंड्स, देर मत करिए, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको करवाने जा रहे हैं इतिहास के प्राचीन भारत का भाग तीन। चलिए चलते हैं अब क्वेश्चन की तरफ। मठ मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंध रखते हैं? इसका उत्तर है बौद्ध धर्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जातक किसका ग्रंथ है? इसका आंसर है बौद्ध धर्म से। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्या कहता है, जैन धर्म आधारभूत बिंदु क्या है? इसका उत्तर है फ्रेंड्स अहिंसा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Dilwara के जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? इसका आंसर है चौलुक्यों ने। Most important question is. Next question, Mahavir का मूल नाम क्या था? इसका आंसर है वर्धमान। अब चलते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? इसका उत्तर है फ्रेंड्स मखली गोसाल। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। स्यादवाद का सिद्धांत किसका है? इसका उत्तर है जैन धर्म का, जैन धर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, प्रथम बौद्ध संगति कहाँ आयोजित हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका उत्तर है राजगृह में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रथम बौद्ध संगति किसने की थी? इसका आंसर है फ्रेंड्स महाकश्यप ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे प्राचीन विहार कौन सा है? इसका उत्तर है फ्रेंड्स नालंदा। चलिए अब चलते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन इज, प्रथम जैन सभा का आयोजन कहाँ हुआ? इसका उत्तर है पाटलिपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ पर की थी? इसका उत्तर है फ्रेंड्स पावा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कल्प सूत्र के रचयिता कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मित्रों ये। इसका आंसर है भद्रबाहु। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बौद्ध शिक्षा का केंद्र कहाँ पर था? इसका आंसर है विक्रमशिला। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बुद्ध ने सबसे अधिक उपदेश कहाँ पर दिए? इसका आंसर है श्रावस्ती में। चलिए नेक्स्ट की तरफ। बुद्ध का गुरु कौन था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, Alara Kalama. Next question is Chanakya का दूसरा नाम क्या था? यानी कि चाणक्य को दूसरा किस नाम से जाना जाता है? इसका आंसर है विष्णुगुप्त। चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसका योगदान था? फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त के शासन के विस्तार में चाणक्य का सबसे बड़ा योगदान था। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सांची किस कला और मूर्ति कला का निरूपण करता है? इसका आंसर है बौद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका आंसर है कुणाल। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, उत्तरांचल में अशोक का एक शिलालेख कहाँ पर है? इसका आंसर है फ्रेंड्स कालसी में। चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। इसका आंसर है अशोक ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस को कब पराजित किया था? इसका आंसर है 305 ईसा पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, मौर्य काल के गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? इसका आंसर है गुड पुरुष। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कलिंग युद्ध की विजय का वर्णन अशोक ने किस शिलालेख में किया है? इसका आंसर है तेरहवें शिलालेख में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थान से अशोक के शिलालेख के लिए पत्थर लिए जाते थे? इसका उत्तर है चुनार से। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अशोक ने श्रीलंका में किसको बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए भेजा? इसका आंसर है महेंद्र और संघमित्रा को। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कण्व वंश का संस्थापक कौन था? इसका उत्तर है दोस्तों वासुदेव। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था? इसका आंसर है फ्रेंड्स सीमुक। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कनिष्क की राजधानी कौन सी थी? इसका उत्तर है फ्रेंड्स पुरुषपुर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या कहता है, चरक किसके राज चिकित्सक थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ज्यादातर पूछा जाने वाला क्वेश्चन। इसका आंसर है कनिष्क।
भारतीयों का रेशम मार्ग किसने आरंभ किया था? आंसर इज कनिष्क ने। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कुषाण काल में सबसे अधिक विकास किस क्षेत्र में हुआ था? आंसर इज वास्तुकला। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारत में सबसे पहले स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई थी? इसका आंसर है इंडो बैक्टीरियन ने। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कनिष्क के शासनकाल में सबसे महत्वपूर्ण घटना कौन सी है? आंसर इज चतुर्थ बौद्ध संगीति। नेक्स्ट क्वेश्चन, सातवाहन शासकों की राजकीय भाषा कौन सी थी? इसका आंसर है प्राकृत।